यहाँ पर इसका चार नोमर, बहुपद दिया है PX equal to में X का पावर 4 मैंनस का 5X प्लस का 6 और बहुपद GX दिया हुए हाँ पर मैंनस का X square और प्लस का 2 इसको हम लोग सीधा करके लिए तो लिए भाग देते हैं मैंनस का X square प्लस 2 में भाग देते हैं हम लोग किसे X का पावर 4 मैंनस का 5X प्लस 6 कितना बार में ले जाएंगे तो मैंनस का X square बार में इससे इससे बुना करेंगे तो प्लस X का पावर 4 और प्लस मैंनस मैंनस का 2X square मैंनस का 2X square साइन चेज़ करते हैं मैंनस प्लस यह कड़ गया पलस का 2x square, माइनस का 5x, पलस का 6, अब कितना बरून ले जाएंगे तो पलस, माइनस, माइनस का 2 time, मैंने 2 से मिलने पिरा केंगे तो पलस का 2x square, और यहाँ पर माइनस का 4, sine change करते हैं माइनस, प्लस ये कट जाएगा, तो माइनस का 5x और पलस का 10 इसका घात अब इसके दाहत से कम हो गया तब यहीं पर छोड़ देंगे तो यहाँ पर जो qx आ गया क्यों सेंट यहाँ भाग फल माइनस का x स्कॉयर माइनस टू और सेस्पल जो आ गया rx वो क्या गया माइनस का 5x पलस का 10 माइनस का 5x पलस का 10 तो अब देखिए हम लोगी वाजने दो इसमें देख लेते हैं उसको सत्या अपना gx इंटू में qx पलस का rx तो gx का वैलू यहाँ पर कितना है माइनस का x स्क्वाइर प्लस का 2 qx मेली क्या है माइनस का x स्क्वाइर माइनस का 2 ठीक है और शेस्पल जो है आपका माइनस का 5x प्लस का 10 है चलिए यहाँ जागा x का पावर 4 माइनस माइनस प्लस 2x स्क्वाइर 2x स्क्वाइर माइनस का 2x square और फिर minus का 4, ठीक है, minus का 4, ठीक है, यहाँ पर जागा minus का 5x plus का 10, यहाँ से देखिए, यह और यह कट जाएगा, अब देखिए क्या हो जाएगा, तो आ जागा यहाँ पर x का power 4, minus का 5x, और plus का 6, यह जो हमें